फिरोजाबाद के टूंडला नगर पालिका के स्टोर रूम में आग लग गई। काफी सामान जलकर राख भी हो गया है। आग लगने के पीछे शॉर्ट सर्किट है या सोची समझी साजिश है, यह तो बाद में ही पता चल सकेगा। हालांकि अधिकारी शॉर्ट सर्किट से आग लगना बता रहे हैं। दरअसल शुक्रवार रात्रि नगर पालिका परिसर में बने हुए स्टोर रूम में अचानक आग लग गई। आग में स्टोर रूम के अंदर रखा हुआ कुर्सी, मेज समेत अन्य फर्नीचर भी और सामान जलकर राख हो गया। मौके पर पहुंचे पालिका कर्मचारियों ने जले हुए सामान को बाहर निकलवा कर रखवा दिया। बताया जाता है कि स्टोर रूम में आग लगना कोई सामान्य बात नहीं है, यह भी संभावना व्यक्त की जा रही है। किसी कर्मचारी के दस्तावेजों को जलाने के उद्देश्य से आग लगाई गई है, क्योंकि पालिका में फर्जी दस्तावेजों के आधार पर एक कर्मचारी द्वारा नौकरी करने की कुछ दिन पूर्व ही शिकायत की गई थी। हालांकि पालिका अधिकारियों का यह स्पष्ट कहना है कि आग शॉर्ट सर्किट से लगी है और उसमें अधिक नुकसान नहीं हुआ है। कागजात जलने जैसी बात को भी उन्होंने नकार दिया और बताया कि स्टोर रूम में दस्तावेज नहीं रखे जाते, यदि फिर भी दस्तावेज जले हैं तो इसकी हम जांच कराएंगे।
ये बिजली के शॉर्ट सर्किट से हुआ है और इसमें कोई खास नुकसान नहीं हुआ। थोड़ा सा प्लास्टिक आइटम है, वो झुलस गया है, बाकी यूज़ में तो वो आ ही जाएगा।
फिरोजाबाद से रिहान अली की रिपोर्ट।